दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं duplicate pan card के बारे में। अगर आपका पैन कार्ड गुम हो जाता है तो उसे आप कैसे दोबारा डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपके पास पैन नंबर रहेगा तो आप दोबारा पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। Duplicate pan card के बारे में मैंने पहले से एक वीडियो बना रखा है दोस्तों, उसमें बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं जो लोग बोल रहे हैं कि सर मेरा तो पैन कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका पैन कार्ड डाउनलोड हो जा रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि बहुत से लोगों को पैन कार्ड डाउनलोड हो रहा है और बहुत सारे लोगों का पैन कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है? तो इसके लिए दोस्तों मेन कारण यह है कि बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता होता है कि हमारा पैन कार्ड कौन सी कंपनी से बना है। तो दोस्तों दो ऐसी कंपनियां हैं जो पैन कार्ड बनाती हैं, N S D L और यू टी आई। तो अगर दोस्तों आपका पैन कार्ड गुम हो जाता है और आपको पैन कार्ड N S D L की वेबसाइट से बना है और आप उसे अगर यू टी आई की साइट से डाउनलोड करते हैं तो आपका पैन कार्ड डाउनलोड नहीं होगा। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको दो कंसेप्ट क्लियर करूंगा। एक तो आपका पैन कार्ड कौन से वेबसाइट यानी पोर्टल से बनाया गया है, और दूसरा अगर हमारा पैन कार्ड गुम हो जाता है तो हम पैन कार्ड को दोबारा यानी duplicate pan card कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा पैन कार्ड कौन से पोर्टल से बनाया गया है। दो पोर्टल होते हैं, N S D L और यू टी आई, जो मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपका यहाँ पर देख सकते हैं N S D L और यू टी आई दोनों साइट खोल के रखा है। इसकी लिंक आपको पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसे डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। हमारा पैन कार्ड कौन से साइट से बना है इसको जानने के लिए आप कोई भी एक साइट ओपन करेंगे, चाहे आप N S D L site open कीजिए चाहे आप यू टी आई साइट open कीजिए। और यहाँ पर दोस्तों आपको रिक्वेस्ट करने का ऑप्शन मिलेगा duplicate pan card download करने का। तो यहाँ पर आपको डिटेल फिल करना है, जैसे यहाँ पर आपको पैन कार्ड डालना है और यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। आधार नंबर यहाँ पर दोस्तों कुछ और इंस्ट्रक्शन बताया गया है, ओनली फॉर इंडिविजुअल। अगर दोस्तों आपका इंडिविजुअल बना है, पर्टिकुलर आपके लिए बना है, तो यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। अगर किसी फर्म या फिर कंपनी का है तो आपको यहाँ पर आधार नंबर नहीं डालना है। उसके बाद पैन कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ रहेगा उस डेट ऑफ बर्थ को आपको डालना है और यहाँ पर इस टर्म को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर इस कैप्चा को फिल करके आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही दोस्तों मैंने सबमिट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का स्क्रीन आ गया है। यहाँ पर कुछ एरर आ गया है, हमारा नेक्स्ट पेज ओपन नहीं हुआ है। तो यहाँ पर यह बताया गया है as per income tax department I T D यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट डाटाबेस। अब यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि जो आपका पैन कार्ड बना है वो आपका यू टी आई की साइट से बना है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है प्रोसेस्ड थ्रू यू टी आई, यानी दोस्तों हमारा ये पैन कार्ड जो अभी हमने इसके लिए रिक्वेस्ट किया है तो ये हमारा यू टी आई की साइट से बना है, तो ये हमारा N S D L की साइट से डाउनलोड नहीं होगा। तो ऐसा ही दोस्तों बहुत सारे उस वीडियो में कमेंट आ रहे थे कि हमें सर पैन कार्ड डाउनलोड करने में दिक्कत आ रहा है, तो कुछ इस तरह का एरर आपको देखने को मिल रहा है। तो यानी दोस्तों अगर आपका N S D L की साइट से बना है तो अभी आपका N S D L की साइट से पैन कार्ड डाउनलोड होगा, अदरवाइज आपका यू टी आई की साइट से डाउनलोड होगा।
अगर दोस्तों यहाँ पर हम इस पैन कार्ड को यूटीआई में डाउनलोड करके देखते हैं तो हमारा डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए यूटीआई की साइट पर हम आ जाते हैं। तो यहाँ पर यूटीआई की साइट पर आएंगे दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों आपको आधार नंबर डालने का ऑप्शन नहीं रहता है, यानी यहाँ पर आपको आधार नंबर नहीं डालना पड़ेगा। यहाँ पर सिंपली आपको पैन कार्ड नंबर डालना है, अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पर इस कैप्चा को फिल करके आपको सबमिट कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट करेंगे तो कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको ये फैसिलिटी दी जाती है कि आप duplicate pan card download कर सकते हैं। सबसे ऊपर दोस्तों आपका पैन कार्ड नंबर आ जाएगा, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। अगर आपके पैन कार्ड से ईमेल आईडी कोई लिंक रहेगा तो ईमेल आईडी भी शो हो जाएगा। और उसके नीचे दोस्तों यहाँ पर इस कैप्चा को आपको फिल करना है और यहाँ पर इस टर्म को आपको एक्सेप्ट करके गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और आपको आठ रुपये छब्बीस पैसे का पेमेंट करना होगा। उसके बाद आपका पैन कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों Nsdl में रहेगा कि Nsdl से अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर आपका Nsdl से बना है तो यहाँ पर आप Nsdl की साइट पर आएंगे और यहाँ पर आप पैन कार्ड नंबर डालेंगे। इंडिविजुअल रहेगा तो आधार नंबर डालेंगे। अगर आपका फर्म का रहेगा, इसी किसी कंपनी का रहेगा तो यहाँ पर आपको आधार नंबर नहीं डालना है, स्किप कर देना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और नीचे आना है आपको टर्म को एक्सेप्ट करके और इस कैप्चा को फिल करके सबमिट कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट स्क्रीन आ जाएगा, request for e pan card, यानी इलेक्ट्रॉनिक पैन कार्ड आपका डाउनलोड करने के लिए रिक्वेस्ट आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आपका यहाँ पर पैन कार्ड नंबर रहेगा, आपका मोबाइल नंबर रहेगा। अगर आपके email ID pan card से अटैच रहेगा तो आपका ईमेल आईडी भी शो हो जाएगा। आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर एक तो आपको टर्म को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर आपको कुछ और एक्सेप्ट करना है। जैसे यहाँ पर बताया जा रहा है दोस्तों कि select from below option to receive O T P, यानी आपको ओटीपी किस में लेना है, आपको अपने ईमेल आईडी पर लेना है, मोबाइल नंबर में लेना है या फिर दोनों में लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ क्योंकि मैं अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी लूँगा। उसके बाद यहाँ पर टर्म को एक्सेप्ट करना है और आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। दोस्तों देख सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ गया है, उस ओटीपी को हम यहाँ पर डाल देते हैं और ओटीपी डालने के बाद आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेमेंट पेज आ जाएगा। वहाँ जैसे दोस्तों आप पेमेंट कर देते हैं तो आपका e pan card download हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन में भी बताया गया है आपको आठ रुपये छब्बीस पैसे का पेमेंट करना पड़ेगा। जब आप पेमेंट करेंगे तभी आप e pan card download कर सकते हैं। इसका चार्ज है आठ रुपये छब्बीस पैसे। तो इस तरीके से दोस्तों आप पता कर सकते हैं कि आपका पैन कार्ड कौन से पोर्टल से बनाया गया है। अगर आपका यूटीआई से बना है तो आपको यूटीआई से डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आपका Nsdl से बनाया गया है तो आपको Nsdl से डाउनलोड करना पड़ेगा। I hope दोस्तों कि अब आप समझ गए होंगे कि आपको पैन कार्ड कैसे डाउनलोड करना होगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।